hello friends, swagat hai aapka Shree Shyam boutique mein। तो ये neck design बनाने के लिए हमने बुकरम ले ली है। बुकरम की लंबाई 11.5 इंच है और चौड़ाई 8.5 इंच है। इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे और 3 इंच का दूरी पे निशान लगाएंगे और 7.5 इंच की दूरी पे नीचे की तरफ निशान लगाएंगे और इन निशानों को हम स्केल की मदद से लाइन अप कर लेंगे इस तरह से। और इसमें हम तिरछी 1 इंच की दूरी पे निशान लगाएंगे और हल्के सी गोलाई का राउंड देते हुए neck design की शेप दे देंगे इस तरह से। और फिर इसको डार्क कर लेंगे इस तरह से। और ये हमने एक पत्ती की शेप काटी है एक पेपर पे, तो इसकी लंबाई है 2.5 इंच और चौड़ाई है 1.75 इंच। तो इसको हम इस तरह से रखेंगे और लाइन अप कर लेंगे। और अब इसको खोल करके हम इधर की साइड खिसका के लाइन अप कर लेंगे। और जो हमने नेक की लाइन अप की है उसके बाहर की तरफ 1-1 इंच की निशान लगाते हुए लाइन अप करेंगे। और जो हमने लाइन अप किया है इसकी अब हम कटिंग कर दे रहे हैं इस तरह से। इस तरह से हमने नेक की कटिंग कर ली है। और ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरह हो गया है बुकरम पे। और अब हम इसको कपड़े पे पेस्ट करेंगे।
तो ये हमने कपड़े पेस्ट कर लिया है और अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को इसको मोड़ देंगे और एक सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बगल में लगे बेल आइकन को बजाकर ऑल को सिलेक्ट कर लें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमें लाइन कर लेनी है पूरी कंप्लीट सिलाई लगाकर। तो ये हमने सिलाई लगा ली है और अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग कर देंगे इस तरह से बीच में सेंटर में निशान लगा के। अब हम इसे कुर्ती के उस पर जोड़ेंगे। तो बीच सेंटर में रखते हुए एक सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। और अब बुकरम के किनारे किनारे हमें सिलाई लगा लेनी है बहुत सावधानी से, जिससे कि सिलाई अंदर की तरफ ना हो ना ही बाहर की तरफ हो। बिल्कुल किनारे किनारे हमें सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको फिर से बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में लगे घंटी को ज़रूर बजाएं और ऑल का बटन सेलेक्ट करके, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमें ये सिलाई कंप्लीट कर लेनी है। तो ये सिलाई हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम सिलाई के किनारे एक पैर का कपड़ा छोड़ते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे एक्स्ट्रा कपड़े की इस तरह से।
और अब हम इसमें कट के निशान लगा लेंगे ताकि इसे हमें सीधा करने में आसानी हो और कोई झोल वगैरह ना आए। और कट का निशान इस तरह लगाने हैं, ध्यान रहे कि सिलाई में ना लगे। अगर हम कट के निशान लगा लेते हैं तो हम जब नेक को सीधा करते हैं तो उसमें झोल नहीं आता है और खिंचाव भी नहीं आता है। तो ये निशान हमने लगा लिए हैं और अब हम इसे सीधा करके इस्त्री कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखो हमने सीधा कर लिया है। और ये हमने रेड कलर का कपड़ा लिया है, 6 इंच लंबाई है इसकी और 8 इंच चौड़ाई है। और इसको हम अंदर की तरफ लगा करके और ये निशान लगा लिए हैं। और इस पे हम इस तरह से सिलाई लगाएंगे कपड़े पे, जो हमने गोलाई के फूल वाले निशान लगाए हैं उस पे इस तरह से। ये एक बहुत अच्छा डिज़ाइन परफेक्ट सा बनकर आता है पत्तियों के बीच में। तो ये हमने निशान लगा सिलाई चला ली है और एक सिलाई हम इसे मोड़ के सीधे ही लगा लेंगे। और अब हम इसे नेक में अटैच कर लेंगे इस तरह से, इस तरह से। तो आप देख सकती हैं ये डिज़ाइन कितना अच्छा आया है। और अब हम एक सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल किनारे किनारे चारों तरफ, जिससे ये बिल्कुल अटैच हो जाए। सिलाई हमें बिल्कुल किनारे किनारे लगानी है और टेढ़ी नहीं लगानी है, बिल्कुल सीधी सीधी। तो ये देखो जो मैंने सिलाई लगाई थी उसका डिज़ाइन कितना परफेक्ट लग रहा है।
और अब हम इसको निकाल लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। और ये हमने उरेब पट्टी काटी है 1.5 इंच की चौड़ाई की और इसे हम जोड़ लेंगे और एक पतला नाड़ा टाइप बना लेंगे। और ये हमने नेक लिया है और इस पे हमें पाइपिंग की बराबर कपड़ा छोड़ के इसको सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। किनारे किनारे पाइपिंग की बराबर कपड़ा छोड़ते हुए हमें सिलाई लगानी है इस तरह से। इस तरह से हमें सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स फिर से याद दिलाती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर आपको रोज़ाना एक नए डिज़ाइन की वीडियो देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल में लगे बेल आइकन को ज़रूर बजाएं ऑल का सिलेक्ट करके, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तक सबसे पहले पहुंचती रहे और आपको प्यारे प्यारे डिज़ाइन मिलते रहें। तो इस तरह सिलाई लगा लेनी है दूसरी मोड़ते हुए फटाफट से। तो ये हमारी डिज़ाइन कुछ इस तरह से आई है। अब हम इसमें बटन लगाएंगे एक बीच में इस तरह से और फिर ये मोती लगा लेंगे। तो कुछ इस तरह से हमारा डिज़ाइन आया है। तो फ्रेंड्स आपको भी ये डिज़ाइन कैसा लगा?